दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का Only Top Study चैनल पर स्वागत करता हूँ। आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Current Affairs 2023 के दोस्तों 40 ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स जो कि 100% परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। देखिए 2023 के अभी तक की मैं बात करूं तो 40 मैंने ऐसे प्रश्नों को निकाला है जो 100% पूछे जाएंगे। आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हैं, पूरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। शुरू करते हैं इस वीडियो को और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। एशिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन किस देश में लॉन्च हुई? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जल्दी से आंसर बताइए। इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा चीन में दोस्तों। चीन में एशिया की पहली हाइड्रोजन ट्रेन लॉन्च हुई है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बी राइट आंसर रहेगा, याद कर लेना। दूसरा क्वेश्चन आता है, क्रिकेट के सभी फॉर्मेट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कप्तान कौन बने हैं? ध्यान से सुनना दोस्तों, सभी फॉर्मेट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कप्तान की बात की जा रही है। तो आंसर क्या रहेगा, जल्दी बताइए। आप लोग भी ट्राई करके देखिए क्या आंसर सही कर पा रहे हैं। इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा रोहित शर्मा, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन आता है, किस राज्य के पूर्व राज्यपाल ओपी कोहली का निधन हो गया है दोस्तों? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा, ये थे दोस्तों गुजरात के पूर्व राज्यपाल, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय जनजातीय महोत्सव आदि महोत्सव कहाँ आयोजित हुआ जिसका उद्घाटन पीएम मोदी ने किया? मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा दिल्ली में, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों अगला क्वेश्चन आता है, टेस्ट क्रिकेट के इतिहास में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये भी काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, 100% ये एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? आ, बेन स्टोक्स, यानी कि ऑप्शन दोस्तों सी राइट आंसर हो जाएगा पांचवें क्वेश्चन का सही उत्तर। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग इस वीडियो का या फिर किसी भी वीडियो का PDF लेना चाहते हैं तो Only Top Study App को डाउनलोड करिए, 5 स्टार की रेटिंग करिएगा। इसके बाद आप जैसे इस, अ, रेटिंग कर देंगे तो जितनी भी यूट्यूब पर वीडियोस आती हैं वो फ्री में मिलना आपको स्टार्ट हो जाएगी उनकी PDF। डेली Current Affairs भी PDF यहाँ से आपको मिल जाएगी। और जो हमारी पेड PDF है दोस्तों 6000 के क्वेश्चन आंसर्स की मास्टर PDF, ये मिलेगी आपको हमारी वेबसाइट और व्हाट्सअप नंबर से। मात्र 150 रुपीज़ में आपको सारे सब्जेक्ट मिल जाते हैं, history, geography, polity, economics, physics, chemistry, biology, current affair, computer, static GK, all subject. सभी क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना हो। छठा क्वेश्चन क्या कह रहा है, बच्चों के खिलाफ हिंसा रोकने के लिए यूनिसेफ इंडिया के नेशनल ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं दोस्तों? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना इस क्वेश्चन को भी।
इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा आयुष्मान खुराना, यानी कि दोस्तों ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, महाराष्ट्र सरकार ने छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती पर समारोह कहाँ आयोजित किया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि कहाँ पर आयोजित हुआ दोस्तों? आगरा किला, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, एशिया का सबसे बड़ा एयर शो एरो इंडिया 2023 का आयोजन किस शहर में हुआ जिसका उद्घाटन पीएम मोदी ने किया है? तो इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताइए। बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों, इसका उद्घाटन हुआ है बेंगलुरु में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आता है, पीएम मोदी ने किस राज्य में जल जन अभियान की शुरुआत की है? तो पीएम मोदी ने दोस्तों किस राज्य में जल जन अभियान की शुरुआत की है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन भी, और इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा राजस्थान, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, महाराष्ट्र सरकार ने महाराष्ट्र भूषण अवार्ड 2022 किसने किसे देने की घोषणा की है? तो ये दोस्तों किसे दिया जाएगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? दत्तात्रेय नारायण धर्म अधिकारी, यानी कि दोस्तों ऑप्शन हो जाएगा सी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन आता है, तुर्की और सीरिया में आए भूकंप से प्रभावित लोगों को बचाने के लिए भारत ने कौन सा अभियान शुरू किया? मेरे प्यारे दोस्तों, मैंने अभी भूकंप से संबंधित 30 क्वेश्चन आपको कवर कराए थे, उसमें जो अभी तुर्की में दोस्तों जो भूकंप आया है उस पर भी आधारित कई प्रश्न है, उस वीडियो को जरूर देख लेना। मैंने चैनल पे जाओगे तो प्लेलिस्ट में मिल जाएगी वीडियो और वैसे भी मिल जाएगी। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा ऑपरेशन दोस्त। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना क्वेश्चन, क्योंकि ये 100% कोई ना कोई एग्जाम में जरूर आएगा। बहुत सारे एग्जाम है दोस्तों 2023 में, आप तैयारी किसी भी एग्जाम की कर रहे हैं, वीडियो को पूरा अंत तक देखेगा। बारहवां क्वेश्चन है, देश के पहले ऐसे नगर निकाय का नाम बताइए जिसने ग्रीन बॉन्ड, ग्रीन बॉन्ड जारी किया है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल मेरे प्यारे दोस्तों, इंदौर नगर निगम जो कि मध्य प्रदेश में है, यानी कि बी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री का उद्घाटन किया? तो ये भी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर फैक्ट्री दोस्तों इंडिया में बनने जा रही है, कहां पर? कर्नाटक में, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन आता है, यूपीआई पर क्रेडिट कार्ड को सपोर्ट करने वाला भारत का पहला ऐप कौन सा बना, बन गया है?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? तो मोबीक्विक इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, यानी कि C is the right answer. तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्तों आता है, नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। और देखिए मैंने टॉपिक वाइज जो GK है ना, और Topic Wise Current Affairs है, चाहे Topic Wise Science है, ठीक है, सभी की अलग अलग प्लेलिस्ट बनाई है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी दे दिया है, वहाँ से जाके आपको सारी वीडियोस देख सकते हैं, ठीक है। तो नीति आयोग के नए सीईओ कौन बने दोस्तों? Right answer is B V R Subrahmanyam. Most important question है, सी राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, गृह मंत्री अमित शाह ने किस पुलिस स्टेशन को देश के नंबर वन पुलिस स्टेशन के रूप में पुरस्कार दिया? इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है दोस्तों, अस्का पुलिस स्टेशन को, यानी कि ए राइट आंसर हो जाएगा। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए सेशन अच्छा लगे तो लाइक कर देना, अपने उन भाई बहन दोस्तों के साथ में शेयर कर देना जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी करते हैं। मैं आपके लिए इसी प्रकार से सारी Current Affairs, देखिए डेली बेसिस तो हम कवर करते ही हैं, मंथली हो गई, वैसे इंपॉर्टेंट Current Affairs हो गई, चाहे Topic Wise Current Affairs हो गई, सब कुछ कवर कराते हैं Only Top Study पर। चैनल के साथ में जुड़े रहेंगे तो आपको सारी चीज़ें मिलती रहेंगी। सत्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, दुनिया की पहली पूरी तरह से डिजिटल पार्टी कौन सी बन गई है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? दुनिया की पहली पूरी तरह से डिजिटल पार्टी कौन सी बन गई है? तो right answer is Bharatiya Janata Party, यानी कि बीजेपी दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा। B is the right answer. अगला क्वेश्चन आता है, आंध्र प्रदेश की नई राजधानी क्या होगी? तो देखिए आंध्र प्रदेश की नई राजधानी भी दोस्तों बनी है, तो ये क्वेश्चन आप मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा विशाखापट्टनम। डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा अट्ठारहवें क्वेश्चन का सही उत्तर। अगला क्वेश्चन आता है, हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 के अनुसार किस देश का पासपोर्ट सबसे शक्तिशाली है? इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर बताइए मेरे प्यारे दोस्तों। इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा जापान का दोस्तों, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती कब मनाई जाती है? मेरे प्यारे दोस्तों छत्रपति शिवाजी महाराज की जयंती कब मनाई जाती है? तो राइट आंसर रहेगा 19 फरवरी को, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारत निर्वाचन आयोग ने मतदाताओं को प्रेरित करने के लिए किस गीत को लॉन्च किया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क करना इस क्वेश्चन को भी। मेरे प्यारे दोस्तों भारत निर्वाचन आयोग ने एक गीत लॉन्च किया है मतदाताओं को प्रेरित करने के लिए, और गीत है मैं भारत हूं, हम भारत के मतदाता हैं, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों सी हो जाएगा। ठीक है भाई।
चलिए अगला क्वेश्चन आता है, पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सर्वाधिक पदक किस राज्य ने जीते हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर दोस्तों क्या रहेगा? पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में सर्वाधिक पदक किस राज्य ने जीते हैं? तो राइट आंसर इज महाराष्ट्र, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। देखिए ये हुए थे दोस्तों पांचवें खेलो इंडिया यूथ गेम 2022 के लिए 2023 में आयोजित किए गए थे, ये भी आपको याद रखना है। और ये पांचवा जो दोस्तों संस्करण है ये मध्य प्रदेश में हुआ था, ठीक है, 30 जनवरी से 11 फरवरी 2023 तक। और इसमें पहले स्थान पर महाराष्ट्र, दूसरे पर हरियाणा और तीसरे पर दोस्तों मध्य प्रदेश। तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन आता है, किस टीम ने लगातार तीसरी बार men's national ice hockey championship 2023 को जीता? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? आईटीबीपी ने, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन आता है, यूनेस्को किस विश्वविद्यालय को दुनिया का पहला लिविंग विरासत विश्वविद्यालय घोषित करेगा? दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? विश्व भारती विश्वविद्यालय को मेरे प्यारे दोस्तों, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, अंतर्राष्ट्रीय मातृभाषा दिवस यानी कि इंटरनेशनल मदर लैंग्वेज डे कब मनाया जाता है? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा 21 फरवरी को, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा भाई। ठीक है दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मार्क कर लेना इसको इंपॉर्टेंट। भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में फरवरी 2023 में लिथियम के बड़े भंडार की खोज की? मोस्ट इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना, ये क्वेश्चन इस टाइम पे बहुत चर्चित भी है और ये दोस्तों आपका एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर रहेगा दोस्तों, ये लिथियम के जो नए भंडार मिले हैं दोस्तों जम्मू कश्मीर में मिले हैं, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, राष्ट्रीय डाक टिकट प्रदर्शनी अमृत पैक्स 2023 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों ये किया गया दिल्ली में, यानी कि बी राइट आंसर हो जाएगा भाई। ठीक है, अगला क्वेश्चन आता है, Khelo India winters game games 2023 की पदक तालिका में कौन सा राज्य केंद्र शासित प्रदेश पहले स्थान पर रहा? तो इस क्वेश्चन का सही उत्तर क्या रहेगा? तो ये खेलो इंडिया विंटर्स गेम की मैं बात कर रहा हूं, ध्यान से सुन लीजिएगा। विंटर्स गेम में पहले स्थान की अगर बात की जाए दोस्तों, इसमें जम्मू कश्मीर पहले स्थान पर रहा, यानी कि option A is the right answer.
अगला क्वेश्चन आता है, कितने लाख अमीर लोगों ने वर्ष 2022 में भारत की नागरिकता छोड़ दी? तो मेरे प्यारे दोस्तों, कितने लाख अमीर लोगों ने वर्ष 2022 में भारत की नागरिकता छोड़ी है? तो राइट आंसर इज 2.25 लाख, ठीक है। तो ये भी आपके लिए क्वेश्चन बन सकता है, सी राइट आंसर रहेगा। अगला क्वेश्चन आता है, किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को नेपाल नेशनल क्रिकेट टीम का मुख्य कोच नियुक्त किया गया? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही है दोस्तों, मोंटी देसाई को, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा भाई। अगला क्वेश्चन आता है, काला घोड़ा कला फेस्टिवल 2023 का आयोजन किस शहर में किया गया? तो इस क्वेश्चन का मेरे प्यारे दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा भाई? राइट आंसर इज मुंबई, यानी कि सी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारत ने किस टीम को हराकर पहला महिला under 19 T twenty world cup 2023 जीता है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल सही दोस्तों, राइट आंसर इज इंग्लैंड, यानी कि ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, भारत के नए उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि डिप्टी एनएसए कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर रहेगा, वैसे मैंने अभी नई नियुक्तियों पर दोस्तों एक वीडियो बनाई थी, अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो देख लेना, 2023 में बहुत सारे पद ऐसे हैं जो बदल चुके हैं, तो देख लेना उस वीडियो को, उसमें 30-35 क्वेश्चन है, आपके लिए बहुत काम आएगी वो वीडियो भी। राइट आंसर दोस्तों रहेगा पंकज कुमार सिंह, यानी कि डी राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, कौन सा राज्य देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग राज्य बना है? तो कौन सा राज्य है दोस्तों देश का जो पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग राज्य बना है? तो राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल दोस्तों Kerala is the right answer, यानी कि बी यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, हाल ही में मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत गार्डन कर दिया गया, ये कहाँ स्थित है? तो इस क्वेश्चन का दोस्तों राइट आंसर क्या रहेगा? अच्छा क्वेश्चन है ये भी, और राइट आंसर इज दोस्तों दिए है दिल्ली में, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, किस ग्रह के 12 नए चंद्रमा की खोज हुई है? किस ग्रह में, अ, पर दोस्तों 12 नए चंद्रमा की खोज हुई है, जिससे इसके चंद्रमा की कुल संख्या 92 हो गई है और शनि ग्रह का रिकॉर्ड टूट गया है। तो शनि ग्रह दोस्तों अभी नंबर 1 पे आ गया था, ठीक है। अ, तो यहाँ पर दोस्तों कौन सा ग्रह है जिस पर 12 नए चंद्रमा की खोज हुई है? तो राइट आंसर इज जुपिटर, यानी कि बृहस्पति। तो राइट आंसर डी रहेगा। ये भी याद रखिएगा, अभी टोटल कितने हो गए दोस्तों? 92। ये भी क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है।
अगला क्वेश्चन है, पीएम मोदी ने 6 फरवरी 2023 को बेंगलुरु में ई ट्वेंटी को लॉन्च किया, यह किससे संबंधित है? तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस क्वेश्चन का सही उत्तर रहेगा, यह संबंधित है पेट्रोल में 20% एथेनॉल के मिश्रण से, यानी कि दोस्तों बी राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 37 का। ठीक है भाई, अगला क्वेश्चन आता है, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने अंग प्रत्यारोपण यानी कि ऑर्गन ट्रांसप्लांट्स के लिए मरीज की अधिकतम आयु प्रावधान समाप्त कर दिया, यह प्रावधान पहले कितने वर्ष का था? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या रहेगा दोस्तों? बिल्कुल ये पहले दोस्तों पैंसठ वर्ष तक था, तो राइट आंसर इज डी, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आता है, क्वाड देशों जिसमें दोस्तों इंडिया, जापान, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया ने साइबर सुरक्षा में सुधार के लिए एक सार्वजनिक अभियान लॉन्च किया, अभियान का नाम बताइए। जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, इस प्रकार के क्वेश्चन एसएससी तो बहुत ज़्यादा पूछता है, तो ध्यान रखना जिनका भी एग्जाम आने वाला है अभी, चाहे वो एमटीएस का हो, चाहे आपका वो सीजीएल का हो, सीएचएसएल का हो दोस्तों, या फिर रेलवे का हो, या फिर कोई भी एग्जाम हो, मतलब आप एक्स वाई जेड एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप वीडियोस को देखिए, आपको हर एक एग्जाम के लिए इन्फॉर्मेटिव वीडियो यहाँ पर मिलती रहेगी। राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों क्वाड साइबर चैलेंज, यानी कि राइट आंसर इज बी. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन आता है, विक्ट्री सिटी पुस्तक के लेखक कौन है? तो ये है दोस्तों बिल्कुल सही है, आ, सलमान रुश्दी, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आता है, किस जिले को देश का पहला संविधान साक्षर जिला कॉन्स्टिट्यूशनल लिटरेट डिस्ट्रिक्ट घोषित किया गया है? तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट मार्क कर लेना दोस्तों, संविधान साक्षर जिला सबसे पहला दोस्तों ये किया गया है कोलम जिले को, यानी कि right answer is option B, ये आपको याद रखना है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, सभी जनजातीय लोगों को बेसिक डॉक्यूमेंट प्रदान करने वाला देश का पहला जिला कौन सा बना है? तो सभी बेसिक डॉक्यूमेंट, जितनी भी दोस्तों सरकारी योजनाएं होते हैं, सरकार की तरफ से डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो जारी करने वाला दोस्तों जिला बन गया है, बन गया है वायनाड, यानी कि right answer is option A, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है, तेलंगाना की पहली महिला मुख्य सचिव कौन बनी है? दोस्तों राइट आंसर रहेगा शांति कुमार, यानी कि ऑप्शन दोस्तों ए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन ये आपका आ जाता है टेस्ट क्वेश्चन मेरे प्यारे दोस्तों। ठीक है, अब आप लोगों ने यहाँ तक वीडियो देखा, 43 में से आप लोगों ने कितने सही किए हैं ये भी आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, और इस टेस्ट के क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताएंगे। आंध्र प्रदेश की नई राजधानी क्या हो गई है दोस्तों? जल्दी से इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में बताइए और आपका स्कोर कितना रहा ये भी बताइएगा। Only Top Study App को डाउनलोड करिए, 5 स्टार की रेटिंग करिए, 5 स्टार की रेटिंग करेंगे तो आपको सारी वीडियो फ्री में मिलना स्टार्ट हो जाएगी और PDF भी दोस्तों आपको सभी वीडियोस की यहाँ पर मिल जाती है।
और जो हमारी पेड PDF है जिसको हमने दोस्तों बनाया है एक मास्टर PDF, और मास्टर PDF में 6000 क्वेश्चंस को कवर किया है। अब इस 6000 क्वेश्चन में आपको क्या-क्या मिलेगा, इसमें ऑल सब्जेक्ट मिलेंगे दोस्तों, हिस्ट्री मिलेगी इसमें कंप्लीट, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स पूरी कंप्लीट है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पूरी कंप्लीट है, करंट अफेयर, Computer पूरा कंप्लीट है, स्टैटिक GK के भी 1000 क्वेश्चन इसमें रखे गए हैं। तो आप इस PDF को हमारी वेबसाइट या व्हाट्सअप नंबर से परचेज कर सकते हैं। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तीनों क्लासेस के टाइमिंग को नोट करिए और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब अभी, क्योंकि आगे की जो वीडियोस होंगी उनके नोटिफिकेशन आपको तभी मिलेंगे। वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ में जो भी भाई बहन, अ, तैयारी करते हैं किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की। Thank you so much, bye bye everyone, take care, ख्याल रखिए अपना।